कराची डूप गया किसी को एहसास नहीं सिंधाई कोट ने सुबाई हुकुमत और बल्दियाती इदारों पर बरहमी का इधार करते हुए कहा लोगों के घर और सामान सब तबा हो गया हर इदारा एक दूसरे पर जिम्यदारी डालता है सिंधाई कोट ने डिस्ट्रिक्ट सेंटरल से कच्रा ना उठाने और बरसाथ के बाद शहर में नकासी आपका निजाम मुतासर होने के मौमले पर जिम्यदार अफसर को फौरी तरफ कर लिया समात के दौरान जिस्टिस खादिम हुसैन शेख ने रिमाक सिये के कच्रे की वज़ा से बरसाथ में कराची डूब गया यह अल्मिया है किसी को एहसास ही नहीं हर इदारा एक दूसरे पर जिम्यदारी डालता है किसी ने देखा कराची में गारियां बारिश के पानी में डूबी थी लोग घरों से अपने बच्चों को नहीं निकाल पा रही थे बरसाथ में लोगों के घर और सामान सब तबा हो गया क्या हमें से कोई बारिश के और गंदे पानी में जा सकेगा अदालत ने सुभाई हुकूमत से इस तफसार किया ये तो बारिश दे शहर डबोया अब अलाइशो को इदे कुर्बाग पर ठिकाने लगाने के लिए क्या बंदोबस्त किया गया है सरकारी वकील ने कहा हुकूमत ने मुतलिका इदारों को फंड परहम करने है अलाइशो को ठिकाने लगाने का बंदोबस्त किया जाएगा डिस्रिक्स सेंट्रल से कच्रा उठाने की केमसी और सॉलिड वेस्ट मैनेश्मेंट की जिमेदारी है पूद बोला जा रहा है कि डिस्ट्रिक्स सेंट्रल में सॉलिड वेस्ट मैनेज्मेंट को गच्रा उठाने की जिमेदारी नहीं दी गई जस्टिस खादिम हुसाइन शेख ने रिमाक्स दिये कि हुकुमत को काम करने से पहले फंट्स की फिकर होती है